अगर आप किसी से बोले कि हमें स्कूटर लेना है तो सबसे पहले आपको होंडा एक्टिवा का नाम लेगा भाई साब एक्टिवा मतलब होंडा की एक ऐसी स्कूटर है जिसको एक अलग ब्रैंड घोसेद कर देना चाहिए अब देखिए हम लोग रिव्यू करते हैं हमें अच्छे से बता है कि मार्केट में एक्टिवा से कहीं ज़्यादा बेहतर स्कूटर उपलब्ध हैं दूसरे कंपनी के वो भी सेम प्रैस में खैर ये बात तो अलग हो गई आज बारी है स्कूटर जितने भी होंडा के हैं उनका प्रैस जानने के लिए वो भी लेटेश 2023 की क्योंकि यहां पर प्रैस लिस्ट हमारे हाथ में आ चुकी है और आपको जानना बहुत जरूरी है अगर आप एक्टिवा लेने वाले हैं तो बुरा मत मानिएगा कि मैंने शुरू में एक्टिवा के बारें बुरा ही कर दी हाँ आपने ब्रैंड है लोगों का भरोसा बहुत जादा एक्टिवा पर इसलिए लोग लेते हैं आज देख लेते हैं एक्टिवा की प्रैस कितनी बड़ी है क्योंकि यह नया तोफा है 2023 में की सारी कंपनियों ने प्रैस बढ़हा दिया है अपने ग्रहाकों के लिए चले शुर 21,000 यानि 70,000 प्रैस है अभी मैं उतार हूँ आपको ठीक है जो डिलेक्स वरियेंट है यह इससे लगबख 4,000 रुपए बहंगा है तो देखे जो आप अपना ऑन रोड के लिए बजट रखेंगे ना वह आप रखेंगे 86,000 लेके 93,000 की बीच में 86,000 तो 93,000 तक अगर आप बजट रखते हैं तो इसके जाए standard वरियेंट या डिलेक्स वरियेंट दोनों उसमें इंक्लूड हो जाएगा अगली भाई के डियो स्पोर्ट अब यह इसमें भी आपको drum और डिलेक्स दो वरियेंट मिलते हैं आप जो अपना बजट रखेंगे वो 86,000 तो 95,000 तक बजट रखते हैं तो जो डियो स्पोर्ट है इसके दोनों वरियेंट उसमें इंक्लूड हो जाएंगे अब जो अगला स्कूट एरे वो है एक्टिवा का प्रीमियम एडिशन मैं इसे एक बखवास एडिशन बोलता हूँ क्योंकि कोई मतलब नहीं है 76,000 करीब इसके एक्सोरूम प्राइज है और यह और आपको पढ़ेगी 90,000 तो 95,000 में अब अगला है एक्टिवा 6G अब इसमें भी आपको इस्टेंडर और डिलक्स दो विरियंट मिलेंगे और जो इस्टेंडर 73,000 यानि कि 73,000 के एक्सोरूम प्राइज पे है और जो डिलक्स है वो इससे लगभग 2,000 रुपए महका यानि कि 75,000 के एक्सोरूम प्राइज पे ह यह on-road आपको पड़ेगी 87,000 to 90,000 यानि कि 87,000 से लेके 90,000 के बीच में अब जो अगला स्कूटर हमारे पास है वो है यहाँ पे एक्टिवा 125,000 यानि कि 95,000 to 1,5,000 तक आपको अपनों बजट रखेंगे तो एक्टिवा 125 का कोई भी वेरियंट हो वो इसमें इंक्लूड हो जाएगा अब आप अपने कोडिक जो आपको सही लगे वो आप ले सकते हैं ऐसे ही जब हम ग्राजिया 125 में आते हैं ये भी बड़ा अच्छा स्कूटर बरेको लगता है इसमें आपको ड्रम और डिस्क द दस हजार तक रखेंगे ठीक है वन लाक टो वन लाक टेट थाउजन की बीच में अगर आप बजट रखते हैं तो ग्राजिया 125 आपको मिल जाएगी ठीक है तो हुंडा की जितने स्कूटर की प्राइज लिष्ट नहीं आई है वो सब मैंने आपको बता दी है अब आप बता प्राइएगा जिरूर कोमेंट करके थ्यान रखिएगा अपना जय हिंद्ड